नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे YouTube channel में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे रक्षा मंत्रालय भर्ती के बारे में। जी हाँ दोस्तों, Ministry of defence की तरफ से आपकी ऑफिशियल वैकेंसी रिलीज होने जा रही है। वैकेंसी के टोटल मिला के दस हज़ार दो सौ पच्चीस पद रहेंगे। आपके आवेदन की जो अंतिम तिथि रहेगी वो भी हम आपको बताने वाले हैं। दोस्तों वैकेंसी के लिए आवेदन कैसे करेंगे, एजुकेशन क्वालिफिकेशन, एज लिमिट का क्राइटेरिया, सैलरी पैकेज क्या रहेगा, आपकी जॉब लोकेशन क्या रहेगी, पूरा डिटेल में जानने के लिए ऑल इंडिया लेवल के कैंडिडेट मेल और फीमेल दोनों ही यहाँ पे एलिजिबल होने वाले इस वैकेंसी के अंदर। तो दोस्तों बिना किसी देरी के करते हैं वीडियो को स्टार्ट।
तो दोस्तों Ministry of defence की तरफ से आपके ग्रुप सी के पदों पे वैकेंसी रिलीज होने जा रही है। पोस्ट डिस्क्रिप्शन आपको बता देता हूं, टोटल मिला के दस हज़ार दो सौ पच्चीस पदों पे आपकी वैकेंसी निकलने जा रही है। वैकेंसी के लिए जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है, सिलेक्शन प्रोसेस जानने के लिए आपको पूरा वीडियो देखना पड़ेगा। पोस्ट डिस्क्रिप्शन आपको बता देता हूं। सबसे पहले नंबर पे बात करेंगे स्टेनोग्राफर ग्रेड सेकंड की, इसके बाद में लोअर डिविजनल क्लर्क की, अपर डिविजनल क्लर्क, सफाई वाला, मैसेंजर और हेल्पर के पदों पे आपकी वैकेंसी निकलने जा रही है। तो दोस्तों जो भी कैंडिडेट्स अप्लाई करेंगे वो पर्टिकुलर एक स्टेट के लिए आवेदन कर सकते हैं, सभी स्टेट के लिए आप आवेदन नहीं कर सकते। इसके अलावा आपको बता दूं कि पे स्केल जो मिलेगा स्टेनोग्राफर ग्रेड सेकंड को लेवल फोर का पे स्केल दिया जाएगा पच्चीस हज़ार से लेकर के इक्यासी हज़ार रुपये। अपर डिविजनल क्लर्क को पच्चीस हज़ार से इक्यासी हज़ार रुपये, लोअर डिविजनल क्लर्क को लेवल टू का पे स्केल मिलेगा उन्नीस हज़ार से तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये। सफाई वाला लेवल वन की पोस्ट रहेगी आपकी अट्ठारह हज़ार से लेकर के छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये आपका रहेगा। मैसेंजर लेवल वन की आपकी पोस्ट रहेगी, इसमें भी अट्ठारह हज़ार रुपये आपको पर मंथ सैलरी मिलेगी। हेल्पर की भी पोस्ट है दोस्तों, आपको बता दूं कि सफाई वाला, मैसेंजर और हेल्पर की पोस्ट के लिए आपका कोई भी एग्जाम कंडक्ट नहीं करवाया जाएगा, डायरेक्ट आपके यहाँ पे ज्वाइनिंग मिलेगी अकॉर्डिंग टू आपके मार्क्स। एज लिमिट क्राइटेरिया की अगर हम बात करें तो आपको बता दूं कि स्टेनोग्राफर ग्रेड सेकंड के लिए अठारह से सत्ताईस साल के बीच में एज होना जरूरी है। अपर डिविजनल क्लर्क के लिए भी यहाँ पे अठारह से सत्ताईस साल के बीच में, एलडीसी की पोस्ट के लिए अठारह से चालीस साल, सफाई वाले के लिए अठारह से चालीस साल, मैसेंजर की पोस्ट के लिए अठारह से चालीस साल और हेल्पर के पोस्ट के लिए यहाँ पे अठारह से पैंतीस साल का एज लिमिट का क्राइटेरिया रखा गया है। इसके अलावा आपको एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। दोस्तों अप्लाई मोड आपको बता दूं कि ऑफलाइन रहेगा, ऑफलाइन आवेदन आपको करने पड़ेंगे। टोटल मिला के अगर बात की जाए नंबर ऑफ वैकेंसीज की तो दस हजार दो सौ पच्चीस पदों पर आपकी वैकेंसी निकलने जा रही है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की अगर बात करें तो मिनिमम क्वालिफिकेशन यहाँ पे ट्वेल्थ पास रखी गई है, जो कि आपके यहाँ पे पोस्ट वाइज वेरी करेगी। इसके अलावा अगर यहाँ पे लेवल वन की पोस्ट की बात की जाए, सफाई वाला, मैसेंजर और यहाँ पे पियोन के पदों पे, तो उस पर आपके यहाँ पे दसवीं पास मांगा गया है। तो दोस्तों ये आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन रखी गई है। तो एप्लीकेशन फीस की अगर बात करें तो यहाँ पे नोटिफिकेशन में कोई भी मेंशन नहीं किया गया, लेकिन जैसे फॉर्म आपके स्टार्ट होंगे उसके बाद में जैसे पर्टिकुलर किसी पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे तो वहाँ पर आपके पास में फीस का पूरा डिटेल में जो भी क्राइटेरिया होगा वो आपको बता दिया जाएगा कि कितनी फीस आपकी लगनी पड़ेगी, टोटल कितना पेमेंट आपको करना पड़ेगा। अप्लाई कैसे करना है इसके लिए आपको बता दूं कि जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है ऑफलाइन आवेदन आपको करना पड़ेगा, जो कि स्टार्ट होने जा रहे हैं इक्कीस मार्च से।
21 मार्च से आपके आवेदन शुरू होंगे और आपके यहाँ पे लास्ट डेट यहाँ पे रहेगी 21 दिन के अंदर अंदर आपको आवेदन करना पड़ेगा। फॉर्म स्टार्ट होने के 21 दिन के अंदर अंदर आपको आवेदन करना पड़ेगा। इसके अलावा अदर मोड आपका एक्सेप्टेबल नहीं किया जाएगा। सिलेक्शन प्रोसेस आपको बता दूं कि रिटन टेस्ट आपका कंडक्ट करवाया जाएगा, उसके बाद में आपका स्किल टेस्ट होगा और कुछ पोस्टों के लिए आपका इंटरव्यू भी कंडक्ट करवाया जाएगा। ये आपका पूरा डिटेल में प्रोसेस रहने वाला, ऑल इंडिया लेवल की वैकेंसी रहेगी, आवेदन जरूर कीजिएगा। अब मिलेंगे आप नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।